हेलो एवरीवन, आपके अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो आज आप लोगों के लिए क्लास आठवीं के maths का एक्सरसाइज 15.2 का तीसरा भाग लेकर आए हैं और इस तीसरे भाग में आज आप लोगों को सिखाने वाले हैं बेलन का आयतन ज्ञात करना। तो चलिए दोस्तों अब शुरू करते हैं। तो ये रहा आप लोगों का पहला प्रश्न, लिखा हुआ है बेलन का आयतन ज्ञात कीजिए, जिसकी माप ए नंबर में दिया है त्रिज्या सात सेंटीमीटर, ऊंचाई सात सेंटीमीटर। जो इस प्रकार सा एक बेलन है और इस बेलन का त्रिज्या कितना दिया है सात सेंटीमीटर और हाइट दिया कितना है यानी ऊंचाई सात सेंटीमीटर। तो इस बेलन का क्या करना है, आयतन ज्ञात करना है। तो चलिए पहला का ए का प्रश्न का हल करते हैं। तो यहाँ पर त्रिज्या सात सेंटीमीटर दिया है और ऊंचाई कितना दिया है सात सेंटीमीटर। तो बेलन का आयतन बराबर क्या होता है, बेलन का आयतन बराबर तो पाई आर स्क्वायर एच। बेलन का आयतन बराबर क्या होता है पाई आर स्क्वायर एच। पाई का मान यहाँ पर होगा बाईस बटा सात, आर स्क्वायर यहाँ पर आर त्रिज्या है, ठीक है ना। तो त्रिज्या यहाँ सात सेंटीमीटर, तो सात को हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर डबल बार लिख सकते हैं या सात का स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है। गुने ऊंचाई कितना है सात, सात एकम सात, सात एकम सात, यानी सात एक एक बार में डिवाइड हो जाएगा। अब ये सभी को गुना करेंगे, बाईस गुने सती सती उनचास, तो बाईस गुने उनचास गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा दस सौ अठहत्तर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है ना। यानी एक हज़ार अठहत्तर सेंटीमीटर क्यूब इस बेलन का आयतन ज्ञात हुआ। इसी प्रकार आप बना सकते हैं बी नंबर में। तो बी नंबर का क्वेश्चन में माप दिया है बेलन का त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर, ठीक है, कितना दिया है चौदह सेंटीमीटर और ऊंचाई कितना है दस सेंटीमीटर। जो इस प्रकार सा बेलन है और इस बेलन का त्रिज्या कितना दिया है चौदह सेंटीमीटर और ऊंचाई दिया है दस सेंटीमीटर। तो चलिए इस प्रश्न को भी हल करते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे बेलन का आयतन बराबर, तो बेलन का आयतन बराबर क्या होता है पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है ना। तो पाई का मान क्या होता है बाईस बटा सात, ठीक है। त्रिज्या यहाँ पर क्या है चौदह दिया है, ठीक है। तो चौदह स्क्वायर यहाँ करेंगे तो यानी चौदह को दो बार लिख सकते हैं, चौदह गुने चौदह, एच है कितना दस, ठीक है ना। तो सात एकम सात, सात दूना चौदह, यानी दो बार में डिवाइड हो जाएगा चौदह। अब ये सभी को गुना करेंगे, बाईस दूना चौवालीस गुने चौदह दहा एक सौ चालीस, तो चौवालीस से और चौदह जीरो में गुना करेंगे यानी 140 में गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, इकसठ साठ सेंटीमीटर क्यूब, यानी 6160 सेंटीमीटर क्यूब इस बेलन का आयतन ज्ञात हुआ। इसी प्रकार आप आगे बना सकते हैं। यहाँ पर सी नंबर है, इस बेलन का त्रिज्या दिया गया है कितना, इस बेलन का त्रिज्या दिया है वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और ऊंचाई दिया है सात सेंटीमीटर। ठीक है, सी नंबर का क्वेश्चन तो सेम इसी तरह से ही बनेगा। तो चलिए इस प्रश्न को भी हल करते हैं। तो यहाँ पर त्रिज्या है 1.5 सेंटीमीटर और ऊंचाई कितना है सात सेंटीमीटर। तो चलिए इस प्रश्न को भी हल करते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे बेलन का आयतन बराबर, बेलन का आयतन बराबर, तो बेलन का आयतन बराबर क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच। ठीक है, तो पाई का मान हो जाएगा बाईस बटा सात, त्रिज्या यहाँ पर 1.5 है तो इसको दो बार लिख सकते हैं इस तरह से, और गुना ऊंचाई कितना है सात, इस तरह से, तो सात एकम सात, सात एकम सात, यानी सात डिवाइड हो जाएगा एक बार में। ठीक है, अब ये सभी को गुना करेंगे, बाईस गुने 1.5 गुने 1.5 को गुना करेंगे तो 2.25 होगा। अब क्या करेंगे, 22 गुने 2.25 को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, उनचास पॉइंट फाइव सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है, तो इस तरह से ऐसे बेलन को ज्ञात कर सकते हैं। इसी तरह से और आगे आप लोगों को बताते हैं। अगला क्वेश्चन है, डी व्यास बीस सेंटीमीटर और ऊंचाई इक्कीस सेंटीमीटर दिया है, जो इस प्रकार सा एक बेलन है और इस बेलन की व्यास कितना दिया है, यानी डी बीस सेंटीमीटर और ऊंचाई दिया है इक्कीस सेंटीमीटर। ऊंचाई कितना दिया है, इक्कीस सेंटीमीटर। तो इस बेलन का क्या करना है, आयतन ज्ञात करना है। तो चलिए डी का हल करते हैं। तो डी में यहाँ पर व्यास है, डी कितना दिया है 20 सेंटीमीटर। तो बेलन का आयतन ज्ञात करने के लिए हमें क्या चाहिए, त्रिज्या। ठीक है, तो त्रिज्या क्या होती है, व्यास का आधा होती है। ठीक है ना, व्यास का आधा यानी आर बराबर डी बटा टू। ठीक है, यानी बीस बटा टू कर देंगे तो दो से भाग देंगे तो बीस कितने बार में डिवाइड हो जाएगा, दस बार में। तो त्रिज्या कितना हो गया, दस सेंटीमीटर। अब हम लोग को त्रिज्या ज्ञात हो गया, तब इस बेलन का आयतन ज्ञात कर सकते हैं। तो ऊंचाई यहाँ पर दिया है इक्कीस सेंटीमीटर, तो लिखेंगे बेलन का आयतन बराबर, बेलन का आयतन बराबर, तो बेलन का आयतन बराबर क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है ना। तो पाई का मान क्या होता है, बाईस बटा सात, त्रिज्या यहाँ पर कितना आया, दस सेंटीमीटर, तो यानी दस को हम दो बार इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है, गुने ऊंचाई कितना है इक्कीस, सात एकम सात सत्या इक्कीस, यानी तीन बार में डिवाइड हो जाएगा इक्कीस, ठीक है। अब ये सभी को क्या करेंगे, गुना कर देंगे, बाईस गुने, ठीक है, तो कितना हो जाएगा, तीन सौ होगा ना, कितना हो जाएगा, तीन सौ। तब ये सभी को गुना करेंगे तो हो जाएगा छियासठ सौ सेंटीमीटर क्यूब। तो इस बेलन का आयतन कितना आ गया, छियासठ सौ सेंटीमीटर क्यूब। इसी प्रकार अगला प्रश्न है ई नंबर में, यहाँ पर भी बेलन का व्यास दिया है सात सेंटीमीटर और ऊंचाई साठ सेंटीमीटर। तो सेम इसी तरह से आप बना सकते हैं। तो ई नंबर का यहाँ पर व्यास दिया है सात सेंटीमीटर, तो व्यास है तो इसे फाइंड आउट नहीं ना होगा। हमें क्या चाहिए बेलन का आयतन ज्ञात करने के लिए, त्रिज्या। तो त्रिज्या क्या होती है, व्यास का आधा होता है, तो यानी सात बटा दो सेंटीमीटर होगा इस तरह से त्रिज्या। अब यहाँ पर हाइट दिया कितना है, साठ सेंटीमीटर, ये सभी मात्रक सेंटीमीटर में ही है। तब यहाँ पर लिखेंगे बेलन का आयतन बराबर, बेलन का आयतन बराबर, तो बेलन का आयतन बराबर क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। पाई का मान हमेशा याद रखना क्या होता है, बाईस बटा सात। त्रिज्या यहाँ पर कितना है, सात बटा दो, ठीक है, तो सात बटा दो इस तरह से लिखेंगे, सात बटा दो गुने ऊंचाई कितना है, साठ, ठीक है। तो इस तरह से गुना करेंगे और ये सभी देखिए डिवाइड हो रहा है, सात एकम सात एक बार में डिवाइड हो जा रहा है, दो एकम दो ग्यारह दूना बाईस, यानी दो बार में डिवाइड हो जा रहा है बाईस। फिर इस और दो एकम दो तीस दूना साठ, ये सभी को गुना करेंगे, ग्यारह सते सतहत्तर गुने तीस, ठीक है, तो सत्या इक्कीस सत्या इक्कीस और दो तेईस हो जाएगा, यानी एक जीरो बैठेगा तो 2310 सेंटीमीटर क्यूब इस बेलन का आयतन ज्ञात हुआ। अगला है एफ, यहाँ पर बेलन के आधार की परिधि 11 सेंटीमीटर और ऊंचाई 4 सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो इस प्रश्न को भी हम लोग को क्या करना है, बेलन का आयतन ज्ञात करना है। तो चलिए आधार के परिधि दिया हुआ है तो आधार की परिधि जब दिया रहेगा तो बेलन का आयतन कैसे ज्ञात करेंगे, और हम लोग को बेलन का आयतन ज्ञात करने के लिए क्या चाहिए, त्रिज्या चाहिए। तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, त्रिज्या ज्ञात करेंगे, ठीक है ना। तो एफ प्रश्न का हल करते हैं। तो यहाँ दिया है परिधि कितना दिया है, परिधि ग्यारह सेंटीमीटर। तो देखिए कोई बेलन है और इस बेलन का आधार की परिधि दिया है, कितना दिया है, आधार का परिधि 11 सेंटीमीटर, जो इसको परिधि बोलते हैं। तो आधार की परिधि 11 सेंटीमीटर है, तो एक प्रकार का ये कैसा बन रहा है, वृत्त आकार का। तो वृत्त की परिधि बराबर क्या होता है, टू पाई आर, ठीक है। तो परिधि टू पाई आर और माप दिया हुआ है, परिधि का माप 11 सेंटीमीटर और ऊंचाई यहाँ पर दिया है चार सेंटीमीटर। तो चलिए सबसे पहले त्रिज्या फाइंड आउट कर लेते हैं। टू गुने पाई का मान क्या होता है, बाईस बटा सात गुने आर बराबर ग्यारह। अब क्या कर सकते हैं, देखिए बराबर किधर उधर रहता है गुना के रूप में तो वे डिवाइड होता है। तो ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह दुना बाईस, ठीक है। तो इधर क्या हो जाएगा, दो दुना चार यानी चार बटा सात आर हो जाएगा बराबर इधर वन। अब आर जब निकालेंगे इधर तो ये क्या हो जाएगा, उधर भागा यानी एक से गुना होगा तो ये उल्टा आ जाएगा इधर सात बटा चार, तो यानी त्रिज्या कितना आ गया, सात बटा चार सेंटीमीटर। तो अब यहाँ पर निकाल सकते हैं क्या चीज़, बेलन का आयतन बराबर, बेलन का आयतन बराबर, तो बेलन का आयतन बराबर क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच। तो पाई का मान बाईस बटा सात, त्रिज्या कितना आ गया सात बटा चार, तो सात बटा चार गुने सात बटा चार दो बार लिखेंगे इस तरह से, और ऊंचाई कितना है चार। अब ये सभी को डिवाइड करेंगे, सात एकम सात, सात एकम सात, एक बार में डिवाइड हो जाएगा। अब चार से एकम चार, चार एकम चार, यह भी चार डिवाइड हो जाएगा। अब दो दूना चार, ग्यारह दूना बाईस, ठीक है। अब ये सभी को गुना करेंगे तो ग्यारह सते कितना हो जाएगा, सतहत्तर बटा दो, दो से भाग दे देंगे तो कितना बार में डिवाइड है, दो तिया छः, तो रिमाइंडर कितना हुआ बचा शेष सत्रह, तो दो अठे सोलह, फिर रिमाइंडर कितना हुआ वन, तो पॉइंट जाएगा जीरो होगा, दस हुआ तो दो पचे दस, यानी अड़तीस पॉइंट फाइव सेंटीमीटर क्यूब इस बेलन का आयतन ज्ञात हुआ। इसी तरह से आप लोग जी नंबर का इसी तरह से आधार की परिधि जो दिया हुआ है अट्ठासी सेंटीमीटर, ऊंचाई पच्चीस सेंटीमीटर है, तो आप लोग इस तरह से ही बेलन का आयतन ज्ञात कर सकते हैं। तो आप लोग जी नंबर का बेलन का आयतन ज्ञात करके आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर आंसर बताइए। तो चलिए दोस्तों बस इतना ही। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। धन्यवाद।